तो फ्रेंड्स नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रोबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ जिसे हम koti basket या फिर jaket भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये जो koti jaket या basket है किस तरीके से बनाई जाती है आज की वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा। मैं आपको थोड़ा सा इसका एक डेमो दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये बनाई है आज हमने एक jaket. इस jaket का ही वीडियो आपको आज देखने को मिलेगा। ये देखिए किस तरीके से इसके अंदर फुल फिनिशिंग हमने दी है। हर जगह से इसमें गुम सिलाई है, कहीं पर भी आपको एक भी एक्स्ट्रा धागा या फिर कुछ ऐसा नहीं दिख रहा होगा जिससे इसके अंदर फिनिशिंग ना आ रही हो। हर जगह गुम सिलाई का यूज़ किया है। आगे, आगे मैंने डोरी लगाई है, डोरी के आगे ये कपड़े का फुम्मन बना के लगाया है मैंने दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, वैसे तो jaket बनाने के बहुत सारे फार्मूले हैं, बट जो सबसे आसान फार्मूला वो यही है। इसमें बिल्कुल सिंपल तरीके से बन जाती है। jaket में कुछ jaket ऐसी भी होती है जिसमें कॉलर होती है, कुछ jaket इस तरह से भी होती है जैसे ऊपर नीचे चढ़ी होती है। तो दोस्तों बहुत सारे फार्मूले हैं, बट ये सबसे आसान है, इसलिए मैंने आपको यही सिखाने का आज प्रयास करा है। तो दोस्तों करते हैं स्टार्ट वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स ये वो अस्तर है, इसमें से क्या करना है, सबसे पहले आपको आपको अस्तर को इस तरह से एक पार्ट को उठा लेना है, जैसे कि इसको मैंने आप देख रहे हो उठा लिया मैंने। इससे क्या है दोस्तों, आपका ज़्यादा कपड़ा वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि जो koti होती है या फिर basket होती है इसमें ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत नहीं रहती। इस तरह से इसको थोड़ा सा आप इस तरह से बिछा लें, जिससे आपको अंदाज़ा रहेगा कि आपका इस कपड़े में से koti आसानी से निकल जाएगी। सबसे पहले दोस्तों एक निशान लगाना है आपको ऊपर की तरफ इस तरह से, ताकि ये बिल्कुल सीधा हो सके। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें आधा इंच छोड़ते हुए, क्योंकि आधा इंच मार्जिन में चला जाएगा, जो भी आपकी लंबाई है आप लंबाई रख लें। लंबाई है पंद्रह इंच और पंद्रह पे निशान एक लगाना है, एक निशान आपको लगाना है आधा इंच एक्स्ट्रा, क्योंकि आधा इंच इसमें मार्जिन में चला जाएगा। तो इस तरह से आप साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगा लें। तो फ्रेंड्स ये आपकी टोटल हो गई लंबाई। अब देखते हैं कितनी बन रही है, बन रही है सोलह इंच, जिसमें आधा आधा इंच दोनों ऊपर नीचे चला जाएगा, तो ये पंद्रह इंच आपकी koti तैयार बनेगी। इसका जो तीरा है दोस्तों, तीरा है इसका साढ़े छः इंच, साढ़े छः पे निशान लगा लें आप। इसका जो आर्म होल होता है सूट से थोड़ा सा बड़ा ही होता है, तो आर्म होल के लिए आप लगभग सात इंच पे एक निशान लगा लें, आधा इंच आपको एक्स्ट्रा लेकर चलना है और इस तरह से सीधा एक निशान लगाएं। इस जगह से दोस्तों हमने लिया था साढ़े छः, साढ़े छः पर आप निशान इधर लगा लें सीधा एक। अब लग, दोस्तों लगाएंगे हम निशान पीछे गले का। तो पीछे गले के लिए लगा रहा हूँ दोस्तों मैं, ये देखिए तीन इंच, और इसकी जो पीछे से गहराई रखनी है मैंने वो रखनी है ढाई इंच। इस जगह से कर लें थोड़ी सी गोलाई इसकी, और इधर से आपको थोड़ा सा डाउन देना है।
हर सूट में, ब्लाउज़ में, चाहे कुछ भी आप बना रहे हो, इसमें आपको जो शोल्डर वाली जो जगह होती है, इधर से आधा इंच डाउन लेके चलना होता है। अब फ्रेंड्स निशान लगाएंगे हम इसकी ब्रस्ट का। इसका जो ब्रस्ट साइज़ है वो है चौंतीस, तो चौंतीस को हम चार में डिवाइड करेंगे तो बनेगा साढ़े आठ। ये देखिए, ये हो गया साढ़े आठ। इसके अलावा जो koti होती है थोड़ी सी लूज ही होती है, तो इसमें हम एक इंच की लूजिंग दे देंगे इस तरह से। ये टोटल बन गया आपका साढ़े नौ इंच। अब दोस्तों इसकी जो कमर है, कमर है तीस इंच, तो कमर में भी वही फार्मूला यूज़ करना है। कमर का जो चौथा हिस्सा होता है, तीस का जो चौथा हिस्सा बनेगा वो बनेगा साढ़े सात। ये देखिए, ये कमर हो गई और एक इंच इसमें हम लूजिंग दे देंगे। तो दोस्तों इस तरह से ये जो निशान है, इस निशान पर आप इसकी आप कटिंग करेंगे। इसके अलावा चाहो तो दोस्तों इसमें आप एक्स्ट्रा मार्जिन दे सकते हो। तो दोस्तों ये है बैक पार्ट। अब मैं आपको बता दूं कटिंग किस तरह से करनी है। जो पीछे वाला पार्ट होता है इसको बिल्कुल सीधा नहीं काटा जाता। इसको जो पीछे वाला ये जो जगह होती है, इस जगह से आपको हल्की सी गुलाई देनी पड़ती है, लगभग सवा इंच एक इंच आप इसमें गुलाई दे सकते हो इस तरीके से। तो दोस्तों ये आपको निशान दिख रहे होंगे, ये जो निशान है ये निशान लगाए हैं मैंने बैक के लिए, और इसमें इस जगह से आपको करनी है गोलाई इस तरीके से। ये जो डिस्टेंस है ये वाला, ये भी आपको लगभग सवा या डेढ़ इंच के करीब रखना होगा। तो दोस्तों यह है पीछे का पार्ट, इसकी मैं करने जा रहा हूँ कटिंग। फ्रेंड्स इस जगह पर हमारी सिलाई आएगी जो मैंने निशान लगाया है। इसके अलावा आप इसमें थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेकर चलें। तो दोस्तों इस तरह से ये है जो पीछे का पार्ट मैंने काट लिया है। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो है बैक मैंने काट लिया है। अब इस बैक के अकॉर्डिंग हम फ्रंट की कटिंग करेंगे। उसके लिए करना क्या है, सबसे पहले ये जो कपड़ा है इसको आप अलग कर लें। तो देखिए दोस्तों ये कितना कपड़ा हमारा बच चुका है। अब ये जो बैक वाला पार्ट है ये तो पीछे से इस तरह से रहता है, पर बट जो फ्रंट वाला पार्ट होगा वो आगे से अलग होगा, तो इसलिए इसको पहले हम आगे से इसको इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। अब फ्रेंड्स किस तरह से कटिंग करनी है फ्रंट वाले पार्ट की, देखें आपको इस बैक को इसके ऊपर रखना है इस तरीके से। अब इसमें जो चेंज करना है हमने सिर्फ और सिर्फ एक जगह चेंज करेंगे। ये देखिए ये जो बैक है और जो फ्रंट है, फ्रंट मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर इधर की तरफ चल रहा हूँ। इसके अलावा इसमें कुछ भी हमने चेंजेस नहीं करना, बस सेम टू सेम इसके अकॉर्डिंग हमने इसकी कटिंग कर देनी है। सिर्फ इस पार्ट को हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर चलना है, क्योंकि आधा इंच इधर वो सिलाई में चला जाएगा। वो जब आपको स्टिचिंग में बताऊँगा तो आपको बारीकी से वो चीज़ समझ आ जाएगी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, इसका जो आर्म होल होता है, आर्म होल में हम आगे वाले पार्ट में जो सूट या ब्लाउज़ में कटिंग करते हैं इसमें नहीं करते, इसका जनरली बराबर ही होता है। तो दोस्तों ये तो था इसका बैक। अब मैंने आपको ये फ्रंट भी कटिंग करके दिखा दी है। फ्रंट में दोस्तों ये देखिए दो पार्ट्स अलग-अलग हैं। अब इसमें जो आगे वाला जो गला है उसका किस हिसाब से हमने इसकी कटिंग करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों करना क्या होता है, देखिए जनरली जो गला हम रखते हैं वो रखते हैं हम इस जगह से सात इंच, जिसमें कि आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाता है, तो साढ़े छः इंच गला बचता है हमारा। तो आपको एक निशान लगाना इस तरीके से, ये हो गया गले का।
अब इसके अलावा फ्रेंड्स आपको इस जगह से नीचे से, इस गले वाली जगह से लगभग ढाई या तीन इंच आपको एक निशान लगाना है। ये देखें, गले की जो चौड़ाई रखी थी दोस्तों हमने, वो रखी थी तीन इंच, और तीन इंच आप एक निशान इधर लगा लें। इन निशानों को आपस में मिलाएं और इस जगह से आपको हल्का सा इस तरह से वी शेप देते हुए, ये देखें फ्रेंड्स, ये जो मैंने हल्का सा वी शेप दिया है, इसकी इस जगह से आपको कटिंग करनी है। और साथ ही साथ दोस्तों इस निशान को आपको इस जगह लाते हुए अभी जो नीचे वाला आपका कॉर्नर दिख रहा है, इस कॉर्नर से भी आपको हल्की हल्की गुलाई देनी है। देखें किस तरीके से ये मैंने हल्के हल्के निशान लगाए हैं, ये जो आपको निशान दिख रहे होंगे इस जगह से दोस्तों हम इसमें गोलाई देंगे। ये इसका फ्रंट पार्ट इस तरह से कटेगा, देखें। तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से ये जो है इसका फ्रंट पार्ट है और ये बैक पार्ट हमने काट लिया है। तो सेम अब दोस्तों इसी तरीके से इन अस्तर की कटिंग करने के बाद आपको जो इसका अपर है इनको उनके ऊपर रख के कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अस्तर के अकॉर्डिंग इसका ये देखिए, ये इसका जो ऊपर वाला फ्रंट पार्ट है इसकी मैंने कटिंग कर ली है। सेम इसी तरीके से मैंने इसी अस्तर के अकॉर्डिंग इसका जो बैक वाले पार्ट की कटिंग कर ली है। अब फ्रेंड्स आपको किस तरह से सिलाई लगानी है वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखें, ये है इसका सीधा वाला पार्ट। सीधे वाले पार्ट्स पर आपको इस तरीके से इसको जमाना है। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देखें दोस्तों तो ही आपको समझ आएगा। ये देखिए इसको रखा है मैंने सीधा, यानी कि ये जो पार्ट बिल्कुल सीधा है, बाहर की तरफ से इसको उल्टा रखा है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, सिलाई किस तरीके से लगानी है वो चीज़ आप ध्यान से देखें। ये देखिए आपको हल्के हल्के डॉट्स दिख रहे होंगे, ये मैंने चौक से निशान लगाए हैं। इस जगह से आपको सिलाई की शुरुआत करनी है और इसको बिल्कुल राउंड में घुमाते हुए इस जगह तक सिलाई लगानी है। सेम इसी तरीके से ये जो आर्म होल वाली जगह मैंने निशान लगा रखे हैं, इस निशान पर आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है दोस्तों, आपको इसके शोल्डर पे सिलाई नहीं लगानी और ना ये साइड वाली जगह पे सिलाई लगानी है। इसी तरीके से मैंने दोनों तरफ निशान लगा रखे हैं, ये आर्म होल पे सिलाई लगेगी और ये जो है गुलाई वाली जगह पे सिलाई लगेगी। और दोस्तों इसमें मैंने एक जगह ये देखिए ये चौक से निशान लगा रखा है। इस निशान का मतलब ये है कि इस जगह पर फ्रेंड्स हमने डोरी लगानी है, डोरी बिल्कुल गुम लगे, इसलिए इसको इसके साथ हमने किस तरह से अटैच करना है ये मैं आपको एक सिलाई लगा के दिखाता हूँ। दोस्तों आर्म होल की सिलाई लगाने के बाद यहाँ से सिलाई निकाल दी मैंने, साइड से सिलाई मैंने नहीं लगाई है।
ये डोरी देखें दोस्तों, इस डोरी को आपको अंदर की तरफ रखना है ऐसे, और इस तरह से ये जो निशान है इस निशान के ऊपर आपको डोरी को लगा देना है। तो फ्रेंड्स जैसे ये सिलाई मैंने लगाई है सेम दूसरे में भी आपको इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई लगाने के बाद आपको करना क्या है, जहाँ जहाँ पर भी इसमें गोलाई है, गोलाई वाली जगह पे आपको हल्के हल्के कट लगाने हैं ताकि कपड़े को पूरी तरह से उसको राउंड घूमने के लिए फुल स्पेस मिल सके। ये देखिए जैसे आर्म होल में गोलाई है, गोलाई वाली जगह पर आप कट लगाएं। कट लगाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, सिलाई आपकी ना कट जाए, इतना ही कट लगाएं। फ्रेंड्स इस तरह से कट लगाने के बाद अब देखिए जो साइड वाली जगह है, इस साइड वाली जगह से आपको इसको करना है सीधा इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये सीधा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स सीधा करने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस तरीके से आएगा। अब हम इसकी करेंगे प्रेस, और प्रेस करने के बाद इसमें आपको दिखाएंगे फिनिशिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसकी मैंने प्रेस कर दी है, और प्रेस करने के बाद आप इसका लुक देख सकते हो। ये इसके जो फ्रंट पार्ट्स हैं दोनों तैयार हैं, और इसमें देखिए हर जगह से इसमें मैंने गुम सिलाई लगाई है और इसके अंदर बिल्कुल फिनिशिंग आ चुकी है। अब फ्रेंड्स ये फ्रंट पार्ट्स बनाने के बाद अब आते हैं पीछे वाले भाग पर। ये देखिए पीछे वाला जो पार्ट्स है इसका, इसको भी देखिए, इसको रखना है सीधा, अस्तर को रखना है इसके ऊपर इस तरीके से। यहाँ पर जो मैंने मार्क लगा रखे हैं आपको दिख रहे होंगे। जो आपको सिलाई लगानी है आर्म होल पे सिलाई लगानी है, इसके गले पे इस तरह से राउंड में सिलाई लगानी है, इधर आर्म होल पे सिलाई लगानी है और नीचे आपको सिलाई लगानी है, साइड की सिलाई आपको नहीं लगानी। दोस्तों ये सिलाई लगाने के बाद इसका कैसे लुक आएगा, वही प्रोसीजर है सेम इसका। आपको इस जगह कट लगाने है, गोला इसका जो गला है गले में भी गोलाई में जगह वाली जगह पर आपको कट लगा लेने और इसको फिर आपको कर लेना है सीधा। तो दोस्तों ये सारा प्रोसीजर आपको करके मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप वो देख सकते हो, आर्म होल पे सिलाई लगाई है मैंने, इसके गले में सिलाई लगाई है, इधर भी आर्म होल में लगा दी और नीचे वाली जगह पे भी मैंने सिलाई लगा ली है। और सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स इसमें मैंने छोटे छोटे कट भी लगा लिए हैं। अब दोस्तों इसमें थोड़ा सा चेंजेस ये करना होगा, हमने जो फ्रंट पार्ट जब ये बनाया था तो सिलाई लगाने के बाद इसको हमने सीधा कर लिया था, बट दोस्तों इसको सीधा नहीं करना, इसको आपको ऐसे के ऐसे ही रखना है, क्योंकि अब हम जो इसमें आ, ये इसके तीरे की सिलाई लगाएंगे कंधे वाली, इसके लिए क्या प्रोसीजर है वो थोड़ा आपको ध्यान से देखें। ये देखें दोस्तों, सिलाई लगाने के बाद ये जो साइड से इसका स्पेस खुला हुआ पड़ा है आपको दिख रहा होगा, इस खुले स्पेस से आपको ये देखिए इस वाले जो पार्ट को अंदर की तरफ इस तरह से डालना है।
और इसका जो ये जो स्पेस है इसके अंदर आप इस तरह से डाल दोगे और बिल्कुल आसानी से ये देखिए इसके बिल्कुल बराबर आ रहा है ये। आपको बिल्कुल एक सीधी सिलाई इसमें लगानी है। सेम इसी तरीके से ये जो दूसरा वाला पार्ट्स है, आपको जो इसका जो साइड वाला स्पेस है इसमें अंदर से इसको आप इस तरह से डालें। इससे क्या दोस्तों हमारी जो सिलाई है बिल्कुल गुम आएगी, उसके अंदर बिल्कुल ज़बरदस्त फिनिशिंग आएगी। अगर आप चाहो तो बिना इस तरीके से सीध इसको सीधा भी जोड़ सकते हो जैसे हम जोड़ते हैं, बट उसमें दोस्तों फिनिशिंग नहीं आती। ये थोड़ा सा काम आपको एक बार ध्यान से देखें, आपको समझ में आ जाएगा, ज़्यादा मुश्किल काम ये नहीं है। बस ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर है ये, और इस तरीके से ये इस तरह से आप सिलाई लगाओगे तो सिलाई लगाने के बाद किस तरीके से इसको सीधा करना है वो सारी डिटेल मैं आपको बता दूंगा। तो पहले दोस्तों सिलाई कैसे लगेगी आपको मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इसकी तीरे की सिलाई लगा ली। अब आपको करना क्या है, ये देखिए इसको इस तरीके से करना है सीधा, और साथ के साथ आपको ये इसको भी सीधा कर लेना है। ये देखें इसको जब आप सीधा करोगे इस तरीके से, ये देखिए आपको कंधे की सिलाई दिख रही होगी, दोनों तरफ से इसमें फिनिशिंग है। और साथ के साथ जब हमने वो गुम सिलाई लगाई थी बैक वाले पार्ट में, वो भी आपका सीधा हो जाएगा। ये देख सकते हो फ्रेंड्स आप, ये इसका जो फ्रंट पार्ट था और ये इसका जो बैक पार्ट है। जब हम इसकी अच्छी तरह प्रेस करेंगे तो इसकी जैसे फ्रंट वाले पार्ट की सिलाइयाँ बैठ चुकी थी सारी, इसकी भी इसी तरीके से सिलाइयाँ बैठ जाएंगी। अब आप इसके अंदर फिनिशिंग देखें, इधर भी गुम और इधर भी गुम। तो दोस्तों अब इसकी आप हम आपको प्रेस करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए प्रेस करने के बाद इसका लुक देख सकते हो। ये इसका अंदर वाला भाग है, बिल्कुल फिनिशिंग है, कहीं पर भी बाहर से कोई धागा कुछ एक्स्ट्रा नजर नहीं आया, क्योंकि सभी जगह दोस्तों मैंने इसमें गुम सिलाई यूज़ करी है। अब फ्रेंड्स ये देखिए, अब मैं आपको बताता हूँ इसकी जो फिटिंग के निशान है वो भी मैंने लगा दिए हैं। अब जो फिटिंग के निशान है इस तरीके से लगाने के बाद हम यहाँ पर लगाएंगे एक सीधी सिलाई इधर और एक सीधी सिलाई इधर लगा देंगे। उस सिलाई लगाने के बाद दोस्तों जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसको भी हम अंदर की तरफ इस तरह फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे, जिससे इस तरह भी आपकी बिल्कुल फिनिशिंग आ जाएगी। दोस्तों सिलाई लगाने के बाद फिर इसके अंदर जो मेन चीज़ होगी, इसके आगे जो हम लगाएंगे कपड़े के बना के, जिसको बोलते हैं हम पंजाबी में बोलते हैं फुम्मन, तो दोस्तों वो किस तरह से लगाया जाएगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए साइड की जो सिलाई है वो मैंने लगा ली है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैंने अंदर के अंदर फोल्ड कर दिया, जैसे हम ब्लाउज में कर लेते हैं। दोस्तों इस तरह से jaket हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें सिर्फ एक काम रह गया है, ये जो डोरी है, डोरी के आगे दोस्तों हम सेम कलर के कपड़े का एक वो बना के लगाएंगे फुन्ना सा। वो किस तरह से लगता है मैं वो आपको बताता हूँ। ये देखिए कपड़े को रखना है आपने इस तरह से सीधा, उसके बाद कपड़े को इस तरह से एक ट्रायंगल दे दें और ट्रायंगल देने के बाद ये देखिए इस तरह से डोरी को रखना है और डोरी इसके बीच में आ जाएगी इस तरह से, और इस कपड़े को इधर से आप पकड़ें और एक तिरछी यूँ सिलाई आपको लगानी है। ये सिलाई मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। देखें फ्रेंड्स, इस सिलाई को थोड़ी सी आपको सीधी लगानी है, पहले हल्की सी, और सीधी लगाने के बाद फिर इसको आप राउंड में लेना है। फ्रेंड्स, ये सिलाई लगाने के बाद ये एक्स्ट्रा मार्जिन जो भी इसकी आप कर लें कटिंग इस तरीके से, और बिल्कुल आसानी से देखिए आपका इसको आपको बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालते साथ ही इसका जो आगे एक कपड़े का लटकन की टाइप ये बन जाएगा। ये देखें फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको बोलते हैं पंजाबी में फुम्मण। तो दोस्तों दूसरी जो डोरी है इसकी, उसकी दूसरी डोरी में भी आप इसी तरीके से एक लगा लें। तो, तो फ्रेंड्स ये देखिए इसके अंदर दोनों ही तरफ मैंने ये जो लगा लिए हैं कपड़े के लटकन बनाकर। दोस्तों इस तरीके से हमारी जो jaket है, जिसको हम basket भी बोलते हैं, पूरी तरीके से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है और इसका बहुत ही एक अच्छा लुक आ गया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज जो जिस तरीके से मैंने आपको jaket बनानी बताई है, आपको हमारा फार्मूला काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.